तो आज हम देखेंगे लेटेस्ट गौर्मेंट जॉब्स कौन कौन से निकली है और उनकी क्या क्या नोटिफिकेशन है सबसे पहले अगर हम बात करें एम्स राज कोट में जी आर की पोस्ट निकली है तोटल वेकेंस हैं 64 और पोस्ट का नाम है जूनियर रजिडेंट ठीक है इसमें जो application की last age है that is 33 years और कई बर age relaxation है as per the government rules और जो एम्स की राज कोट की पोस्ट है इसकी टोटल जो पीस है that is general category के लिए EWS के लिए और OBC के लिए 1000 रुपीस और SC और ST category के लिए 800 रुपीस और PWBD category के लिए कोई भी फीस नहीं है अब सबसे important आ जाता है कोई भी चाहिए वह वाली candidates होने चाहिए जिन्होंने अपनी MBBS degree complete किये या BDS degree complete किये relevant subject में और selection का process क्या रहने वाला है interview के तुरू आपका selection हो होने वाला है अगर आपको detailed information चाहिए तो आप description में इसका जो link है वो check कर सकते है next जो हमारी vacancy निकली है वो निकली है ECIL काफी लोगों ने इसकी organization का नाम है नहीं सुना होता है तो यह जो vacancy है आपके लिए बहुत अच्छी है क्योंकि इसमें जो competition का level है वो बहुत कम होने वाला है तो इसकी जो इसकी organization की सबसे पहले हमें full form पता हों चाहिए that is electronics corporation of India limited और इसमें जो post निकली है वो किस चीज की निकली है technical officer की निकल चाहिए यह बीटेक करी होनी चाहिए बाकी हर एक पोस्ट के according different criteria है और इसमें भी जो selection process रहने वाला है वो interview की थ्रू ही होने वाला है ठीक है उसके बाद जो हमारी next frequency है that is from a very good organization that is sports authority of India अगर आप इस organization में जाते हो आपको बहुत जाथ exposure और भी मिलने वाला है तो इसमें जो सब्सक्राइब कर सकते हो और पोस्ट का नाम है जूनियर कंसल्टेंट एज लिमिट है अप टू 45 और इसमें कौलिफिकेशन से अलग लग पोस्ट वाइस हैं तो अगर आपने बीगी करी है बीटेक करी है या मास्टर्स डिग्री करी है या किसी ने पोस्ट ग्राजवेट इसके तुरू आप अप्लाइब कर सकते हो और सेलेक्शन प्रोसेस से एक आपको स्केल टेस्ट देना पड़ेगा और एक आपको इंटर्व्यू देना पड़ेगा नेक्स्ट हमारी पोस्ट आजाती है एम नागपूर की तो यहां पी MS की पोस्ट है यह बहुत ही अच्छी और बहुत ही हाई-पेंग जॉब है तो इसमें भी वेकेंशी सिरफ एक ही है मेडिकल सुप्रिटेंडेंट की पॉस्ट है एज लेमिट है अप टू 56 यह और इसमें यादो आपकी MD कंप्लीट होनी चाहिए यह MS कंप्लीट होनी चाहिए ठीक है सिलेक्शन का प्रोसेस जो र सिलेक्शन का वो अलग पोस्ट वाइज वेरी करेगा और इसकी जो सब्जेक्ट के आपकी कौलिफिकेशन होनी चाहिए इसका जो लेंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अच्छे से नोटिफिकेशन पढ़के अपलाए कर सकते हूं और इसका जो सेलेक्शन प्रोसेस है वो बेसिकली में बेस्ट है अगर अगर आप एडुकेशन कौलिफिकेशन पॉसेस करते हो तो आप इंटर्वी के बेसिस पर यहां पर जाके अपलाए कर सकते हो इसारी के सारी पोस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन चानल पर मिल